नमस्कार में आसमिन खान और आप देख रहे हैं SPN 9 News क्या शिवराज सिंग चोहान के मुख्य मंत्री ना बनने के बाद क्या इस रेस में उनके बेटे कार्ति के चोहान नजर आने वाले हैं क्योंकि जिस तरीके से शिवराज सिंग चोहान के बेटे के बारे में बात की जाए तो रजनीती से उनका बेहद लगाव नजर आ रहा है जिस तरीके से उनके बयान जाहिर होते वे नजर आ रहे हैं ये शिवराज सिंग चोहान के कदमों पर चलने के निशान दिखाई दे रहे हैं। बुधनी में एक कारिकरम में जनता को संबोदित करते हुए कार्तिके यहाँ पर कई बड़ी बाते कहते हुए नजर आते हैं। ये कहते हैं कि जब तक यहाँ पर शिवराज सिंग चोहान है और शिवराज सिंग चोहान के बेटे कार्थिके हैं तब तक हम ठकने वाले नहीं हैं और जनता को निराश नहीं होने देंगे तमाम बयान जाहिर करते हुए नजर आते हैं जनता को संबोधित करते हैं आश्वाशन देते हैं और सीधे तोर पर कहा जाए तो शिवराज सिंग चोहान के बेटी होने के नाते नए नमेल्य मुक्यमंत्री मोहन सिंग यादव को भी चुनौतियां देते हुए नजर आ रहे है क्या कुछ शिवराज सिंग चोहान के बेटी कार्ति के का कहना है देखे इस रिपोर्ट में पिताजी मुक्यमंत्री दे रहे है और फिर रापस नहीं आओ उनगा तो एक आपने उपर रात को जेन के नीट सो नहीं पाऊँ अब पर बोट माद दिन में आया था जब आप लोगों ने मुझ पर बिश्वादे को बोट मागे तो पिताजी भी नहीं आया था और जब सामने उस समय जब चुनाओं कि जब कोई वैक्टी माइक लेकर खड़ा था राश्वास तो वो में था है और इसलिए जब आप से उस समय मैंने वादा किया तो उस बादे को निभाने के लिए मैं वापस आया करतिके के बयान के बाद तो साथ तौर पर यही जाहिर हो रहा है कि अब बागदोर यहां पर शिवराज सिंग चौनाओं के बाद करतिके ही संभालते वे नजर आएंगे और अगली रेस में या बात करें लोक सभाज चुनाओं में भी आक्टिव नजर आ रहे हैं इसलिए अभी से तो ही यहां पर बयान देखे जा रहे हैं इतना ही नहीं विदान सभाज चौनाओं के दौरान भी शिवराज सिंग चौहान के इन तमाम योजनाओं के जरिये जंता को संबोधित करते हुए बें असर आए थे अब जिस तरीके से उनके बयान जाहिर हो रहे हैं साफ तोर पर नजर आ रहा है कि राजनीती में अगला कदम शिवराज सिंग चौहान के परिवार में से उनके बेटे का होन कि राजनी बस्थ है भूए बेल खी ज्याहिए लाज सिंग पिर दो परिडा वाजनी तरीके में से से उनके बहाँ तोर पहा हैं से उनके जिस लिदने हैं से शिवराज सिंगता के बान परिवरा हैं से जिवराण के